मैं डॉक्टर पंकज कुमार मिश्र आप लोगों के सामने मृच्छकटिकम के नवे अंक को लेकर के उपस्थित हूँ, जिसमें एक सुंदर न्याय मंडप, एक न्याय व्यवस्था की ओर हम बढ़ रहे हैं। और प्राचीन काल के, जब हम प्राचीन काल की बात करते हैं तो हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि आज से 1500-1600 वर्ष पूर्व जो भारतीय सनातन परंपरा में न्याय किस प्रकार किया जाता था, न्याय की व्यवस्था कैसे होती थी, हम वह पाते हैं। और मुझे यह कहने में कतई संकोच नहीं है कि जिस प्रकार हम जानते हैं, सुनते हैं, अखबार या खबरों में जानते हैं, उसी के अनुरूप वहाँ पर हम व्यवस्था पाते हैं। न्यायाधीश आते हैं, न्याय मंडप में बैठते हैं, एक छोटा अधिकारी होता है, एक छोटा पद पर व्यक्ति होता है, वो बाहर जाकर के आवाज़ लगाता है, तदनुसार जिनका केस, जिनकी सुनवाई आज होनी है, उनको उस न्याय गृह में प्रवेश मिलता है और फिर न्याय की परम, न्याय की जो परंपरा है, जो जो उस पर विचार विमर्श है, विचार विनिमय है, वह प्रारंभ होता है। यहाँ पर भी उसी प्रकार हमने देखा कि अधिकरणिक जो कि उस काल के न्याय, न्यायाधीश हैं, वे आते हैं, बैठते हैं और वे जो शोधनक है, जो इस तरह के छोटे मोटे कार्य करने वाले हैं, उस सज्जन को ये कहते हैं कि आप जाएँ और आवाज़ लगाएँ और जो भी कोई कार्यार्थी है उनको बुला करके लाएँ ताकि हम आज कोर्ट की कार्रवाई शुरू कर सकें। और इसी क्रम में जो सबसे पहला उस दिन आता है वो शकार आता है। मित्रों, जिसे हम लोग भली भांति जानते हैं कि मृच्छकटिकम का जो प्रोटागनिस्ट है, दूसरे शब्दों में हम जिसे प्रतिनायक कहते हैं, खलनायक कहते हैं, वो शकार है और वही सबसे पहला कार्यार्थी है, वही सबसे पहले आया हुआ है अपनी केस की सुनवाई के लिए। जो न्यायमूर्ति हैं वो उनको मना कर देते हैं कि नहीं, आज आपकी सुनवाई नहीं हो पाएगी, आप किसी और दिन आना। जो शोधनक है वो आकर के the very same information शकार तक देता है, शकार को कम्युनिकेट करता है। अब उसके बाद की जो स्थिति है वो इस प्रकार है, जैसे ही शोधनक के माध्यम से शकार को यह सूचना मिलती है, शकार गुस्से में आ जाता है, क्रोध में आ जाता है और क्रोध के साथ वह बोलेगा, आह किम न दृश्यते मम व्यवहार, कि आज मेरा व्यवहार नहीं देखा जाएगा, अर्थात कोर्ट में आज क्या मेरे केस की सुनवाई नहीं होगी। गुस्से में कहता है शोधनक को।
और यदि न दृश्यते तदा उत्तम राजानम पालकम भगिनी पतिम विज्ञाप्य, भगिनी मातरम च विज्ञाप्य, एतम अधिकरणिकम दूरीकृत्य अन्यत्रमधिकरणिकम स्थापयिष्यामि, अन्यमधिकरणिकम स्थापयिष्यामि। धमकी बहुत बड़ी। गुस्सा आया कि मैं आया हूँ और मेरे केस की सुनवाई को इस जज ने मना कर दिया है और कहता है, धमकी देखिए कि यदि न दृश्यते, अगर मेरे केस की सुनवाई आज कोर्ट में नहीं होती तो तदावुत्तम राजानम पालकम। आवुत्त कहते हैं जीजा जी को कि मैं अपने जीजा जी राजा पालक को, भगिनी पति, यानी मेरे जो बहन के पति हैं, हस्बैंड, उनको विज्ञाप्य कह करके भगिनी मातरम च विज्ञाप्य, मैं अपनी सिस्टर को भी और मैं अपनी मदर को भी इसकी सूचना दे करके एतम अधिकरणिकम, ये जो न्यायालय में बैठने वाला न्यायाधीश है उसको दूरीकृत्य पद से हटा करके अत्र इस जगह पर यानी इस पद पर अन्यम अधिकरणिकम किसी और जज को स्थापयिष्यामि, मैं बिठा दूँगा, अर्थात इस जज को हटा करके किसी दूसरे जज को ले आऊँगा। क्लियर, बिना रोक टोक के सबके सामने एक अपराधी धमकी दे रहा है और यू में से कि ब्लैकमेल कर रहा है कि यदि तुम मेरे केस को आज नहीं सुनोगे तो मैं तुमको यहाँ से हटवा दूँगा, ट्रांसफर भी नहीं, पद से ही हटवा दूँगा और किसी दूसरे को इस पद पे बिठा दूँगा। मित्रों, होता होगा आज की भी न्याय व्यवस्था में, लेकिन देखिए कि कभी भी किसी भी प्रकार की शासन व्यवस्था अगर आप देखना चाहें कि बहुत अच्छी रही हो, हम कहते हैं कि हमारा प्राचीन काल बहुत सुंदर था, नहीं था। युग सदैव एक समान होता है। हमारे विचार, चिंतन, आवश्यकता, इच्छा सब एक समान होते हैं। परिवर्तन केवल इतना होता है कि हमारी सुविधाएँ बदलती चली जाती हैं। हमारी मतलब जो चिंतन है, जो व्यवस्था है, वो उसी तरह है। हो सकता है कि वहाँ पर चटाई पे बैठ करके निर्णय होता हो और आज कोर्ट रूम में टेबल कुर्सी, बड़ी बड़ी कुर्सी लगा करके लाइट और सब चीज जला करके कैमरे में व्यवस्था होती हो, निर्णय लिया जाता हो। ये सुविधाएँ हैं, लेकिन आज भी जो जो जजेस होते हैं उनको धमकी मिलती है। प्राचीन काल में भी धमकियाँ मिलती थी। आज भी भरी सभा में जो जो लोग होते हैं वो किसी का अवमान और अपमान करते हैं, प्राचीन काल में भी होता था। तो कहाँ पर हमारा प्राचीन युग को हम कहेंगे कि एक हमारा वो युग अच्छा था? नहीं, युग सदैव एक समान होता है और उसी को हम देख पा रहे हैं कि एक प्रतिनायक भरी सभा में उस निर्णायक को धमकी देता है कि तुम यदि मेरे केस को नहीं सुनोगे तो मैं तुमको पद से हटवा दूँगा। इससे बड़ी धमकी और कुछ नहीं हो सकती है। और ये कह करके वो जाना चाहता है, इति गंतुम इच्छति, वो दो चार कदम आगे चलता है।
अब शोधनक को लगता है कि कुछ गड़बड़ हो गया, इतनी बड़ी धमकी, क्योंकि ये राजा का साला है, यही तो होता है जो नेपोटिज्म है ये, और कुछ नहीं है। उचित तो ये था कि राजा के साला को कोर्ट में ही नहीं आना चाहिए था। अगर इनको को अपने केस के प्रति इतनी ही थी तो अपने किसी प्रतिनिधि को भेज देता, उनके बदले में जाकर के कोई वकील जो है वो जाकर के उसका डिस्कशन करता। और ठीक है, प्रशासन का अधिकारी है, चलो आज नहीं सुनवाई हो रही है, कल सुनवाई हो जाएगी, कल नहीं परसों सुनवाई हो जाएगी। लेकिन जब इस तरह की व्यवस्था आती है तो इससे लगता है कि प्राचीन समाज भी उतना ही भ्रष्ट था, प्राचीन व्यवस्था भी उतनी ही भ्रष्ट थी जितनी आधुनिक व्यवस्था है। ये मैं नहीं, हमारा साहित्य कह रहा है, और वो साहित्य जो कि हमारे इतिहास का प्राथमिक स्रोत होता है, जिसके माध्यम से हम उस काल को देखते हैं, जानते हैं, व्यक्ति को, व्यवहार को, इन सारी चीजों को जानते हैं। यहां पर भी देखें तो शोधनक को लगा कि नहीं कुछ गड़बड़ हो रहा है, और वो रिक्वेस्ट करता है शकार से कि आर्य राष्ट्रीय श्यालह मुहूर्तम तिष्ठ, कि हे राजा के साला, आप थोड़ी देर रुके, आप वेट करें, मैं आता हूं, अपने जो जजेज हैं उनको मैं रिक्वेस्ट करके आता हूं आपके बारे में। तावद तावदधिकरणिका नाम निवेदयामि, कि तब तक मैं जो अधिकरणिक है मैं उनको रिक्वेस्ट करके आता हूं। वो जाता है अधिकरणिक के पास शोधनक और कहता है कि एष राष्ट्रीय श्यालः कुपितो भनति, कि ये जो राजा का साला है वो अत्यंत गुस्से में ऐसा ऐसा कह रहा था। अब जो भी पीछे इन्होंने बातें कही कि मैं जाकर के राजा को कहूंगा, अपनी बहन को कहूंगा या अपनी मां को शिकायत करूंगा और इन तीनों को कह करके इस जज को मैं यहां से हटवा दूंगा, ये सारी बात शोधनक सुनाता है। अधिकरणिक कहता है सर्वम अस्य मूर्खस्य संभाव्यते, ये मूर्ख कुछ भी कर सकता है, अर्थात ये जो शकार है ये कुछ भी कर सकता है, हमें भी हटवा सकता है। मित्रों, मैं तो यहां चाहूंगा कि अस्य की आवश्यकता ही नहीं थी, चूंकि ये केंद्रित है शकार को, इसीलिए नाटककार ने अस्य शब्द लगा दिया यहां पर कि सर्वम अस्य मूर्खस्य, अर्थात अस्य शकारस्य। लेकिन मैं तो स्पष्ट कहूंगा कि अस्य हटा दीजिए कि सर्वम मूर्खस्य संभाव्यते, यानी जो मूर्ख लोग होते हैं वो कुछ भी कर सकता है। भद्र उच्यताम, शोधनक को कहता है कि हे भद्र, जाके कह दो कि आगच्छ दृश्यते तव व्यवहार, कि उनको बुला ला और कह दो कि नहीं नहीं कोई चिंता की बात नहीं है, आपकी बातें आज सुनी जाएगी, आपकी केस पे ही आज के कोर्ट का कार्यवाही प्रारंभ होगी।
मित्रों, इमीडिएटली हम देखते हैं कि किस तरह से ये चेंजेज आ जाता है। ये वो अधिकरणिक है जिस अधिकरणिक ने अभी अपनी मनोव्यथा अभिव्यक्त की थी। अधिकरणिकों की, जजेस की जो मनोव्यथा है उसको उन्होंने कहा था, और जो जजेस होते हैं उनके पूरा का पूरा एक कैरेक्टर स्केच दिया था कि वो कभी लोभान्वित नहीं आता, कभी किसी प्रेशर में नहीं आता, किसी के अधीन कार्य नहीं करता, एकदम सब चीज में कुशल होता है। वो अधिकरणिक जो न्याय के सिद्धांत के संरक्षक न्यायाधीश के चरित्र का व्याख्यान कर रहा होता है, वो सरेंडर कर देता है और कहता है अच्छा ठीक है, कह दे कि मैं तुम्हारा केस आज सुनूँगा। ये है भय, ये है धमकी, ये है अधिकारियों के द्वारा अपने पदों का दुरुपयोग किया जाना। तो मित्रों, इसीलिए किसी भी युग में, किसी भी काल में कोई अंतर नहीं होता, चाहे वो आज से 1500 वर्ष का इतिहास हो, चाहे आधुनिक इतिहास हो। समाज में व्यक्ति सदैव एक ही विचार और व्यवहार के होते हैं। उनमें धनैषणा है, उनमें वित्तैषणा है, उनमें लोकैषणा है, उनमें पुत्रैषणा है, उनमें यश जो है, जो कीर्ति कहेंगे, प्रतिष्ठैषणा है उनमें। हर व्यक्ति अपने इमेज के लिए कॉन्शियस रहता है। तो हम ये भी कह सकते हैं कि ये जो इमेज वाला जो की जो ऐषणा है, उस ऐषणा के अधीन होते हुए अधिकरणिक जो है, उस भय के अधीन रहने वाला जो ये जो जज है, वो जज तुरंत अपने व्यवहार को बदल करके और सरेंडर कर देता है। शोधनक जाकर के यही सूचना देता है शकार को और कहता है, आर्य अधिकरणिकाः भणन्ति आगच्छ दृश्यते तव व्यवहार। कि ये जो अधिकरणिक हैं, जो जजेज हैं कोर्ट में, वे कहते हैं आ जाओ, कोई चिंता नहीं है, आज तुम्हारी केस हम सुनेंगे, तुम्हारे केसों के ऊपर में सुनवाई होगी। तत्प्रविशतु आर्य, हे आर्य आप प्रवेश करें, और अकॉर्डिंगली जो ये है ये सारे के सारे प्रवेश करेंगे। शकार कहता है शोधनक को कि प्रथमम भणन्ति न दृश्यते सांप्रतम दृश्यते इति। भाई पहले तो कह रहे थे कि नहीं देखेंगे और अब कह रहा है देखेंगे। तन्नाम भीत नीता अधिकरण भोजका। <laughs> मतलब ये जो न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं, ये जो जजेज होते हैं, वे भी भय के अधीन होते हैं, और इसको भी मैंने अपने भय के अधीन करके और अपनी केस की सुनवाई के लिए मैंने राजी कर लिया है। वाह, व्यंग्य देखिए, उस जज के ऊपर में व्यंग्य है, उस न्याय व्यवस्था के ऊपर में व्यंग्य है, उस समाज के ऊपर में व्यंग्य है, और एक पद के दुरुपयोग किस प्रकार किया जा सकता है उसके ऊपर ये व्यंग्य है। यावदहम भणिष्यामि, ठीक है मैं बोलता हूं कि तावत प्रत्यायिष्यामि, कि ठीक है कि हम कहेंगे कि चलो मैं तुम्हारे ऊपर में विश्वास कर रहा हूं और तुम जो कहोगे वो मैं करूंगा। भवतु, चलाता तो भीतर जाता है, प्रवेशामि मैं प्रवेश करता हूं, प्रविश्य उपसृत्य च, जाता है और बैठता है।
सुखम सुखम अस्माकम युष्माकमपि सुखम, कहता है सुसुखम अस्माकम, भाई हमें भी प्रसन्नता हो और युष्माकमपि सुखम, और तुम्हें भी प्रसन्नता की प्राप्ति हो। सुखम ददामि न ददामि च, मैं तुमको प्रसन्न रखूँगा या मैं तुमको प्रसन्न नहीं रखूँगा। देखिए ये एक प्रकार से है कि तुम भी खुश रहो, मैं भी खुश रहूँगा, अर्थात तुम न्याय जज हमें प्रसन्न करो, हमारे अकॉर्डिंगली निर्णय दो, जो जो मैं कहता जा रहा हूं उसके अकॉर्डिंगली करो, और अगर अच्छा रहा तो दूँगा, यदि नहीं हुआ तो नहीं कुछ दूँगा। डायरेक्ट डीलिंग हो रही है। अधिकरणिक कहता है स्वगतम अपने मन ही मन, अहो स्थिर संस्कारता व्यवहार अर्थिना, कि कितने स्टबर्न हैं ऐसे लोग, किस प्रकार अपनी बातों के अधीन होते हैं ऐसे लोग, जो दूसरे की दशा दुर्दशा को नहीं समझते, जो दूसरों की पीड़ा को नहीं समझते, केवल अपनी बात को मानवाने के लिए ऐसे ऐसे लोग किस प्रकार यूटिलाइज करते हैं अपने पावर का, अपने बल का दुरुपयोग करते हैं। प्रकाशम अधिकरणिक कहते हैं कि उपविश्यताम, आप बैठ जाएँ। शकार कहता है आम आत्मीय ऐसा भूमि, हाँ ये जमीन तो मेरी ही है, आत्मीय ऐसा भूमि, ये भाई अपनी जमीन है, आत्मीय मेरी ही जमीन है ये। तद्यत्र मह्यम रोचते तत्र उपविशामि, अर्थात ये पूरी की पूरी जमीन मेरी ही है, मेरा जहाँ मन करेगा मैं वहाँ बैठूँगा। <laughs> श्रेष्ठिनम प्रति, जो श्रेष्ठी और कायस्थ था, पहले उसकी ओर देखता है, कहता है एष उपविशामि, कि चलो मैं यहीं बैठ जाता हूँ। शोधनक की ओर देखता है कि नहीं नहीं अत्र उपविशामि, कि नहीं मैं यहाँ नहीं, मैं यहाँ बैठता हूँ। जाता है और सबसे बड़ी ये देखिए ये बात, अधिकरणिक मस्तके हस्तम दत्वा, अर्थात उस जज के माथे पर हाथ रखता है। ये देखिए मित्रों, हम आप सभी जानते हैं कि अगर हमारे कंधे पर कोई हाथ रख देता है हमारे से जूनियर, तो वह हमारी घोर अवमानना होती है। और यह तो निर्णायक है, राजा के भी मुकदमा को सुनने वाला यह व्यक्ति है, और उस व्यक्ति के माथे पर हाथ रख के कहता है कि एष उपविशामि, कि लो ये मैं यहाँ बैठता हूँ। और इति भूमौ उपविशति, इस प्रकार वह उस जमीन पर वहीं पर नीचे बैठ जाता है। अधिकरणिक कहता है कि भवान कार्यार्थी, भाई आप अभियोक्ता हैं, आप यहाँ पर सुनवाई के लिए आए हैं। शकार कहता है अथ किम, हाँ हाँ मैं यहाँ पर आया हूँ। अधिकरणिक कहता है तो तत्कार्यम कथय, तो बताओ कार्य क्या है, क्या है तुम्हारा केस, किस लिए यहाँ पर आए हो। शकार कहता है, करने कार्यम कथयिष्यामि। मैं इन सब के सामने अपने कार्य की बात नहीं करूँगा। मैं किस पर्पज से, किस उद्देश्य के लिए यहाँ पर आया हूँ, ये सबके सामने नहीं कहूँगा। मैं कान में जाकर के अपनी बात सुनाऊँगा। एवं बृहति मल्लर्क प्रमाणस्य कुले हम जाता। कि भाई देखो, मल्लर्क प्रमाण, मल्लर्क अब ये शब्द जो है कर पाना बड़ा मुश्किल है कि ये मल्लर्क शब्द का क्या अर्थ लिए जाए। अगर हम मल्लक शब्द कहें तो एक अर्थ निकल कर आता भी होता है कि मैं पहलवानों की फैमिली से आया हूँ। मेरे कुल गोत्र मेरे बड़ी विशाल मेरी पहलवानों की फैमिली है, उस फैमिली में मैं उत्पन्न हुआ हूँ। जो भी है, लेकिन ये मेरे ख्याल से उस काल की कोई एक ये शब्दावली है, उस काल का ये कोई शब्द रहा होगा जिससे कि हम अपने डील डॉल, अपने जो डींग है वो हाँक सकते हैं। तो इस प्रकार से शकार यहाँ पर डींग हाँकते हुए कहता है कि मैं उस अमुक कुल में मैं उत्पन्न होने वाला हूँ। और क्या? और कहता है कि राजा राजा श्वसुरो मम पिता, राजा तातस्य भवति जामाता, राजश्यालो हम ममापि भगिनीपति राजा। देखिए, एक ही व्यक्ति को केंद्रित करके किस प्रकार उस अधिकरणिक के ऊपर में दबाव बनाया जा रहा है अलग अलग तरीके से अलग अलग ढंग से, कि राज श्वशुरो मम पिता, यानी मेरे जो पिता है वे राजा के ससुर हैं, और राजा तातस्य भवति जामाता, और जो राजा है पालक वे मेरे पिता के दामाद हैं। देखिए, मतलब राजा का ससुर मेरा पिता पिता और राज मेरे पिता का दामाद राजा, बात तो एक ही हो रही है, लेकिन एक ही बात को अलग अलग तरीके से किस प्रकार उस अधिकरणिक के ऊपर में प्रेशर बनाया जा रहा है, यह खुलेआम आपके सामने है। राजश्यालोहम, मैं राजा का साला हूँ, और ममापि भगिनी पति राजा, और मेरी बहन के जो पति हैं वो राजा है। दूसरे शब्दों में देखिए, जब इतने सारे व्यक्ति के नाम लिए जाते हैं एक व्यक्ति के परिचय के लिए, तो इसका अर्थ कुछ नहीं है, केवल इतना सा अर्थ है कि देखो मैं कितना बड़ा आदमी हूं, अगर मेरी बात नहीं मानोगे तो तुम यहां से आउट ऑफ सिलेबस कर दिए जाओगे। अधिकरणिका कहता है सर्वम ज्ञायते, हाँ हाँ चिंता मत कीजिए, मुझे सब मालूम है। किं कुलोपदिष्टेन शीलमेवात्र कारणम भवन्ति नितराम स्फीताः सुक्षेत्रे कंटकिद्रुमाः। मित्रों, मैं समझता हूं कि जब से मैंने मृच्छकटिकम पे अपना व्याख्यान प्रारंभ किया है, इस एकमात्र पद्य को मैंने कई बार सुनाया है आप लोगों के सामने, और यह पद्य मेरे ख्याल से पूरे मृच्छकटिकम में दो बार आया हुआ है, एक पीछे आठवें में और एक अभी सातवें में, सॉरी नवें में।
और कभी-कभी परीक्षा में यही अनिर्णय की स्थिति हो जाती है हमारे लिए कि अगर यह पद्य पूछ दिया जाए कि किस अंक से है, और अगर कहीं आठवां और नवां दोनों अंक वहाँ पर दे दिया जाता है तो वह छात्रों के लिए समस्या होती है। लेकिन यहाँ केवल इतना मैं कहना चाहूँगा, हम आठवां अंक भी उत्तर दे सकते हैं, नवां अंक भी उत्तर दे सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है इस पद्य, ये पद्य ही मृच्छकटिकम का मूल है, बीज है, संदेश है, उपदेश है। क्या कह रहा है? किंग कुलोपदिष्टेन, हालाँकि यह भी शब्द आता है किंग कुले कुलेनोपदिष्टेन शीलमेवात्र कारणम। भाई आप किस कुल गोत्र जाति में उत्पन्न हुए हो, इससे क्या? जो व्यक्ति का अभिज्ञान है वह उनकी सचरित्रता है, वह उनकी शुचिता है। अपनी सचरित्रता और अपनी शुचिता से ही व्यक्ति जाना जाता है, इससे नहीं जाना जाता कि वह किस फैमिली में है। क्योंकि यदि फैमिली प्रधान होता तो पुलस्त्य के कुल में उत्पन्न रावण नहीं होता। क्योंकि पुलस्त्य हम आप सभी जानते हैं कि भारतीय परंपरा के जो सात सर्वाधिक प्रधान पुरुष हैं, प्रमुख पुरुष हैं, प्रथित पुरुष हैं, प्रसिद्ध पुरुष हैं, वे सप्तर्षि हैं, जिसमें कि वशिष्ठ है, अंगिरा है, अत्रि है, मारीच है, क्रतु, पुलह, पुलस्त्य आदि हैं। उन सात में से एक का ग्रैंडसन, पोता, पौत्र रावण हो रहा है। तो इसलिए कुल में किस कुल में कौन उत्पन्न होता है, इसकी बात मुझे ना सुनाए। वस्तुतः व्यक्ति का चरित्र है जो उसका वास्तविक अभिज्ञान होता है। अन्यथा आप जानते हैं कि भवंती नितराम स्फीता सुक्षेत्रे कंटकिद्रुमा, कि फ़सल जमी जो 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 फ़सल जो जो सघन जो उपजाऊ ज़मीन है, उर्वर भूमि पे भी बबूल के पैर पेड़ जो हैं वो फैलते हैं। मतलब उर्वर, देखिए यहाँ पर क्या हुआ, उर्वर भूमि यानी सुक्षेत्र जो है इसका मतलब हुआ उर्वर भूमि, और उर्वर भूमि का मतलब हुआ श्रेष्ठ कुल। तो अगर श्रेष्ठ कुल है, भूमि उर्वर है, तो यहाँ पे वृक्ष भी सुंदर उगने चाहिए, लेकिन नहीं, इसी श्रेष्ठ भूमि में कांटेदार पेड़ भी उगते हैं, झाड़ियाँ उगती हैं। मतलब आप हमें ये ना बताएँ कि आप क्या हैं, कौन हैं, कैसे हैं। अच्छे कुल में भी बुरे लोग उत्पन्न होते हैं और बुरे कुल में भी अच्छे उत्पन्न होते हैं। इसीलिए कभी भी कुल जो है किसी व्यक्ति की आइडेंटिटी नहीं है, व्यक्ति की जो आइडेंटिटी है वो उसका सेल्फ अपीयरेंस है, उनका अपना व्यवहार है, उनका अपना चरित्र है, उनकी अपनी मान मर्यादा और प्रतिष्ठा है।
ठीक है? तदुच्यताम कार्यम, यानी आप मुझे ये ना सुनाए। राजा ने, राजा को एक प्रकार से स्नब किया यहाँ पर न्यायालय ने, न्यायाधीश ने स्नब किया यहाँ पर कि आप हमें ना सुनाएँ कि आप किस कुल गोत्र के हैं, आपके दादा कौन है, आपके परदादा कौन है, या आपके जीजा कौन है, या आप किन के साले हैं। मेरे लिए तो प्रधान ये है, इसलिए तदुच्यताम कार्यम। भाई जिस कार्य के लिए आप आए हैं वे कार्य आप हमें सुनाएँ। शकार कहता है एवं भणामी, अच्छा तो ठीक है मैं कहता हूँ। अपराधस्यापि न च मे किमपि करिष्यति, ततः तेन भगिनी पतिना परितुष्टेन मे क्रीडितुं रक्षितुं सर्वोद्यानानां प्रवरं पुष्पकरण्डक जीर्णोद्यानं दत्तम। ठीक है कि अपराधस्यापि न च मे किमपि करिष्यति, अपराधी होने पर भी यह व्यक्ति मेरा कुछ नहीं करेगा। ठीक है ना। ततः तेन, इसलिए तेन भगिनी पतिना, कि मेरे बहन के पति ने परितुष्टेन प्रसन्न होकर के मैं क्रीडितुम, मेरे खेलने के लिए, और रक्षितुम, रक्षा करने के लिए, सर्वोद्यानानां प्रवरम, सब सारे उद्यानों में श्रेष्ठ पुष्पकरंडक जीर्णोद्यानम दत्तम। जो पुष्पकरंडक नाम का जो ये जीर्णोद्यान है, ये उद्यान उन्होंने मुझे सौंपा, मुझे दिया। अर्थात ये जो पुष्प करंडक उद्यान जो है, ये उद्यान मेरा है और मेरे अपने एंटरटेनमेंट के लिए, फन के लिए, खेल कूद के लिए और इस उद्यान की रक्षा हो सके इसके लिए उन्होंने मुझे ये दे दिया। तो तत्र च प्रेक्षितुम अनुदिवसम शुष्कम कारयितुम शोधयितुम पुष्टम कारयितुम लूनम कारयितुम गच्छामि। तो मैं क्या था, मैं प्रतिदिन वहाँ पर देखने के लिए, या जो सूखी जो जमीन है उस जमीन को, सॉरी जो गीली जमीन है उस गीली जमीन को सूखी करने के लिए, उनकी साफ सफाई करने के लिए, उनमें पेड़ पौधे उगाने के लिए, उन पेड़ पौधों की कटिंग के लिए मैं प्रतिदिन वहाँ पर जाता हूँ। दैव योगे न पश्यामि, एक दिन मैं अचानक दुर्भाग्य से देखता क्या हूँ, या न पश्यामि वा, या यूँ कहें कि मैंने नहीं देखा, स्त्री शरीरम निपतितम, एक महिला का शरीर वहाँ पर गिरा हुआ था। अधिकरणिक सवाल पूछ बैठता है, अथ ज्ञायते का स्त्री विपन्ना इति, कि आप जानते हैं नाम से कि वो कौन सी स्त्री वहाँ पर मरी पड़ी थी? शकार कहता है, अहो अधिकरण भोजका, अरे ओ जज साहब, किमिति न जानामि, भाई मैं कैसे नहीं जानूँगा। ताम तादृशीम नगर मंडनम कांचन शतभूषणाम केनापि कुपुत्रेण अर्थकल्यवर्तस्य कारणात् शून्यं पुष्पकरंडक जीर्णोद्यानं प्रवेश्य बाहुपाश बलात्कारेण वसंत सेना मारिता।
जज ने पूछा कि आप जानते हैं उस स्त्री को? वो जो स्त्री मरी पड़ी थी जिसको आपने पुष्पकरंडक उद्यान में देखा? शकार कहता कि यस, मैं जानता हूँ। और कैसे नहीं जानूँगा? क्योंकि इस नगर की वो आभूषण थी। सैकड़ों स्वर्ण आभूषणों से लदी पड़ी थी। केनापि कुपुत्रेण, किसी बुरे आदमी ने अर्थकल्यवर्तस्य कारणात्, अपने उस ज़िंदगी में कुछ पैसे को प्राप्त करने के लिए, अपने बट खर्चे के लिए, अपने डे टू डे लाइफ के भोजन आदि के व्यवस्था के लिए शून्यम पुष्प करंडक जीर्णोद्यानम प्रवेश्य। लोग उससे रहित इस पुष्प करंडक उद्यान में प्रवेश करके बाहुपाश बलात्कारेण, बाहुपाश यानी अपनी बाहों में ज़बरदस्ती अपने हाथों से उसके गले को दबा करके वसंत सेना मारी था। वसंत सेना मारी गई। न मया, मैंने वसंत सेना को नहीं मारा। और ये कह के इत्यर्धोक्ते मूर्ख मुख मावृणोति, ये कह के वे अपने मुख को कवर अप कर लेता है। दोनों बातें हैं। एक तो यहाँ पर यह शब्द प्रयोग नहीं करना था कि न मया, और दूसरी ओर अपने मुख को भी कवर अप नहीं करना था। मित्रों, इस सुंदर वृत्तांत को, इंटरेस्टिंग इस इंसिडेंट को, कोर्ट की सुनवाई को हम आगे भी जानेंगे। अभी आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।